Hello friends, welcome back to my channel. तो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपको एक ऐसी सिंपल सी होम रेमेडी के बारे में बताने वाली हूँ, जिससे कि irregular period की प्रॉब्लम से बहुत आसानी से छुटकारा पाया जा सकता है। जिन भी लेडीज़ को या जिन भी टीनेजर्स को irregular periods की प्रॉब्लम है तो उनके लिए ये वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को एंड तक के देखें। वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ आप लोग अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही में बेल आइकन पर प्रेस भी करें। और अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक एंड अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। आजकल बहुत सारी लेडीज़ को irregular period की प्रॉब्लम है। कुछ को ये प्रॉब्लम स्टार्टिंग से ही होती है, जिसकी वजह से उन्हें आगे चल के बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ सकता है। जैसे कि उन्हें प्रेगनेंसी कंसीव करने में भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं। irregular period की प्रॉब्लम आमतौर पर ख़राब लाइफ स्टाइल और हार्मोन इम्बैलेंस की वजह से होती है। तो अब हम बात करते हैं रेमेडी की। आपको करना क्या है, आपको एक चम्मच क्यूमिन सीड यानी ज़ीरा लेना है और इसे ओवरनाइट यानी रात भर के लिए भिगो कर रख देना है। आपको ज़ीरा लेना है और उसके बाद आपको एक गिलास नॉर्मल वाटर में एक चम्मच ज़ीरे को एक गिलास नॉर्मल वाटर यानी कि पानी ना ही ज़्यादा ठंडा हो और ना ही ज़्यादा गर्म हो, नॉर्मल वाटर जो है आपके पास उस उसी वाटर में रात भर के लिए भिगो करके रख दें। और फिर आपको सुबह उठकर इसे इस पानी को छान लेना है और फिर छानने के बाद इस पानी को आपको खाली पेट पी लेना है। आपको ये रेमेडी रोज़ करनी है। बहुत ही सिंपल रेमेडी है और बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव भी है। अगर आप लोग वेट लॉस करना चाहते हैं, आपका वेट ज़्यादा है तो भी आप लोग ये रेमेडी कर सकते हैं। पीसीओएस, पीसीओडी की प्रॉब्लम है तो भी ये रेमेडी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है। आप लोगों को ये रेमेडी तीन महीने तक, कम से कम तीन महीने तक रोज़ करनी है। गाइस देखिए, जब भी आप लोग किसी भी चीज़ को ट्राई करें, किसी भी रेमेडी को ट्राई करें, अगर वो रेमेडी आपको सूट करती है तो कम से कम उस रेमेडी को, किसी भी टिप्स को तीन महीने तक ज़रूर ट्राई करें। एक दो हफ्ता करके या एक दो एक महीना करके आपको अगर फ़र्क नहीं दिखाई देता है तो उसे छोड़ना नहीं है। आपको तीन महीने तक कम से कम तो करना ही करना है, ताकि आपको उसका फ़र्क दिखाई दे और आपको उसका बेनिफिट मिल सके। और ये रेमेडी आप जब तक चाहें तब तक कर सकते हैं और जब तक तो करनी ही है गाइस, जब तक कि आपके पीरियड्स नॉर्मल नहीं हो जाते।
और इस रेमेडी को पीरियड के दिनों में भी आप लोग कंटिन्यू रख सकते हैं, यानी कि पीरियड के दिनों में आप ज़ीरा वाटर पी सकते हैं, आपको इसे स्किप नहीं करना है। यानी कि आप पूरे मंथ बिना एक भी दिन स्किप किए हुए ये रेमेडी फॉलो कर सकते हैं। गाइस तो ये बहुत ही छोटा सा और सिंपल सा हेल्पफुल सा वीडियो था आपके लिए। जिनको भी irregular period की प्रॉब्लम है, वो इस रेमेडी को ज़रूर फॉलो करें। ज़ीरा वाटर इसे कहते हैं। इससे पहले भी मैंने कई सारी रेमेडी बताई हैं irregular periods को लेकर के, लेकिन ये रेमेडी भी काफ़ी हेल्पफुल है। अगर आप लोग इससे पहले बताई हुई रेमेडी को नहीं फॉलो करना चाहते तो आप लोग ये भी कर सकते हैं। और ख़ासकर अगर आपका वेट ज़्यादा है और आप लोग को वेट लॉस करना है तो इसको ज़रूर करें। ये वेट लॉस करने वालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो गाइस, कैसा लगा आपको मेरा वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए good bye and take care. अगली रेमेडी अगली वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी प्रेगनेंसी टिप्स के बारे में बताऊंगी जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। तब तक के लिए good bye guys and take care.